हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को हिट कर लेना। अगर फर्स्ट टाइम विजिट किया तो फ्री Stock Market Classes इस चैनल को भी फॉलो कर सकते हो, लिंक ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों, यहाँ पे अगर हम लोग बात करें, ऑब्वियसली ये वीडियो अगर हम लोग कहें तो निगेटिव न्यूज़ से रिलेटेड है, हम लोग यहाँ पे बोल सकते हैं। आप सभी लोगों को पता है कि जो भी कॉर्पोरेट एक्शन रहता है, कोई भी कॉर्पोरेट इवेंट रहता है, जैसे कि bonus, buyback, split, dividend, right, इसका ऐलान किया जाता है। एंड मैं बार बार आप लोगों को ये सिखा चुका हूँ कि जब भी इसका ऐलान करते हैं दो बॉक्सेस रहते हैं। दो बॉक्सेस मतलब पहले यहाँ पे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर इससे रिलेटेड अप्रूवल देंगे एंड बाद में Share Holders अप्रूवल देंगे। सो दोस्तों, आज के दिन हम लोग को यहाँ पे देखने को मिला था, यहाँ पे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग थी। यहाँ पे किससे रिलेटेड थी, तो 21 सितंबर की अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो यहाँ पे SPLIT का फैसला होने वाला था, जो कि एक सरकारी कंपनी है। क्या SPLIT यहाँ पे मिलना चाहिए, नहीं मिलना चाहिए, कितना मिलेगा, नहीं मिलेगा, इससे रिलेटेड बात होने वाली थी। पर दोस्तों यहाँ पे मैं बताना चाहूँगा, SPLIT का फैसला यहाँ पे सरकारी कंपनी है, ऑब्वियसली यहाँ पे डेट फ्री कंपनी है, तो उन्होंने SPLIT का फैसला यहाँ पे डेफर कर दिया है, डेफर कर दिया, पोस्टपोन कर दिया, आप ऐसा भी बोल सकते हो। इन शॉर्ट बोलूँ तो SPLIT यहाँ पे आज के दिन कितना मिलेगा सब इंतजार कर रहे थे, यहाँ पे SPLIT कैंसिल हो चुका है, आप ऐसा भी बोल सकते हो। तो ऑब्वियसली कोई भी कॉर्पोरेट एक्शन इवेंट का जब भी न्यूज़ आता है तो एक स्टॉक में रौनक आ जाती है, क्योंकि वही स्टॉक अगर सस्ता हो जाता है एंड अगर कंपनी अच्छी रहेगी तो बहुत सारे लोग वहाँ पे निवेश करना शुरू करेंगे, वॉल्यूम बढ़ता है। पर अभी SPLIT नहीं होगा, मतलब वो स्टॉक जिस लेवल पे चल रहा था उसी लेवल से हम लोग को वो आगे कंटिन्यू रहते हुए देखने को मिलेगा, तो वो वॉल्यूम वाला एडवांटेज रहेगा वो अभी शायद से नहीं मिलेगा। एंड जिन ग्रुप्स ने, जिन कंपनियों ने, फर्म्स ने, इंडिविजुअल्स ने यहाँ पे ये सोच के निवेश किया था कि शायद से SPLIT मिलेगा, क्योंकि न्यूज़ ऐसी आ जाती है स्टॉक जब चलता है तो, कि यहाँ पे इक्कीस तारीख को क्या होगा, आने वाले दस दिन के बाद, पंद्रह दिन के बाद यहाँ पे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स कंसिडर करने वाले SPLIT देंगे, यानी उसके लिए मीटिंग है। तो यहाँ पे स्टॉक में हम लोग को एक पॉजिटिव अप्रोच देखने को मिलता है, क्योंकि यूजुअली अगर आप देखोगे परसेंटेज के हिसाब से यूजुअली स्प्लिट्स के लिए जो खबरें रहती है वो पॉजिटिव ही रहती है, पर इसका ये कोई गारंटी नहीं, ये मैं बार बार आपको जैसे बताता हूँ, कोई गारंटी नहीं है, वो चाहे तो ना भी दे, राइट। एंड आज के दिन हम लोग को ऐसा ही होते हुए देखने को मिला है। तो चलिए दोस्तों, उसी लेटर के ऊपर, कंपनी के ऊपर अभी आ जाते हैं। सो दोस्तों, ये मैंने लेटर अभी यहाँ पे बीएसई बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के ऑफिशियल वेबसाइट पे यहाँ पे मैंने डाउनलोड किया है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। बोर्ड मीटिंग यहाँ पे कंडक्ट की गई थी, साफ साफ शब्दों में यहाँ पे लिखा गया है, the company in its meeting held today twenty first September two thousand and twenty one has, किससे रिलेटेड बात हुई, deferred the proposal of a sub division of share, split की बात यहाँ पे हो रही थी, उन्होंने क्या कर दिया यहाँ पे डेफर्ड, डेफर्ड मतलब पोस्टपोन कर दिया, आगे निकल दिया, इतना बोल देते हैं कि आज के दिन कोई भी फैसला यहाँ पे नहीं होगा।
तो फिर क्या आगे होगा, कोई ऐसी डेट आती है? नहीं, ऐसी कोई गारंटी वाली बात नहीं है। इसके पहले भी हम लोगों ने देखा था मुथूट फाइनेंस, मुथूट फाइनेंस में भी सेम चीज़ें आई थी कि हम लोग पोस्टपोन कर रहे हैं, डेफर कर रहे हैं। अभी तक तो कोई भी ऐसा चीज़ सामने नहीं आया है। सो ऐसा कोई डेट नहीं आता कि दस दिन के बाद, पंद्रह दिन के बाद अभी SPLIT यहाँ पे भूल जाइए, हम लोग ऐसा यहाँ पे फिलहाल बोल सकते हैं। सो डेफिनेटली एक नेगेटिव खबर है यहाँ पे, हम लोग ऐसा भी कह सकते हैं। देखिए इसके चलते कोई कंपनी बर्बाद नहीं होती है। हाँ, पर एक कह सकते हैं कि जो सेंटिमेंट होता है वो नेगेटिव हो जाता है, मतलब स्टॉक वापस साइडवेज चल सकता है, थोड़ा सा डाउन पैटर्न में भी यहाँ पे जा सकता है। सो कौन सी कंपनी की यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ? सो दोस्तों यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ हिंदुस्तान एरोनॉटिकल्स लिमिटेड HAL। आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है, मैं थोड़ा सा नीचे जाना चाहूँगा, ये इसीलिए बताना चाहूँगा क्योंकि गवर्नमेंट कंपनी, यस आप देख सकते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ओनर लिखा है 89%, ये थोड़ा सा गलत है, 75% के आसपास अभी सरकार यहाँ पे होल्ड करती है, हम लोग ऐसा यहाँ पे बोल सकते हैं। क्योंकि बीच में वो OFS भी आया था, वहाँ पे भी बहुत ज़्यादा हम लोग को टाइम मतलब रुकते हुए देखने को यहाँ पे मिला था। चलिए मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा। ये देखिए आप लोग देख सकते हैं, ये है नया Shareholding Pattern, जहाँ पे जो पुराना वाला था जून 2020 तक ये 89.97 था, देन सितंबर में OFS आया 75.15 है। अभी वो 0.15 तो इजीली वो कभी भी ऑफलोड बाजार से यहाँ पे कर सकते हैं, तीन साल का टाइम रहता है, वो भी आप लोगों को यहाँ पे पता है। सो डेफिनेटली दोस्तों हिंदुस्तान एरोनॉटिकल्स लिमिटेड के लिए ये वाकई में हम कह सकते हैं यहाँ पे एक नेगेटिव न्यूज़ है। मतलब उनके शेयर होल्डर के लिए हम लोग कह सकते हैं कि पहले भी जब ये स्टॉक ऊपर गया था, देन OFS का खबर लेके नीचे गया एंड उसके बाद बहुत समय के बाद उसने रिकवरी के लिए टाइम लिया एंड वहाँ पे SPLIT की जब न्यूज़ आ गई थी लगा था कि ज़बरदस्त तेज़ी के पूरे बादल यहाँ पे छा सकते हैं, बट वापस हम लोग को सारी चीज़ें वाइप आउट होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। अगेन कह रहा हूँ इसका कोई एनालिसिस नहीं होता है, ये सारी चीज़ें हम लोगों को डायरेक्टर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के ऊपर ही छोड़नी यहाँ पे पड़ती है। सो मुद्दा यही है दोस्तों कि हिंदुस्तान एरोनॉटिकल्स आज का जैसे ही खबर यहाँ पे हम लोग को देखने को मिला, यहाँ पे सवा परसेंट हम लोग को गिरते हुए यहाँ पे देखने को मिला था। शुरुआत बहुत ही अच्छी थी क्योंकि SPLIT से रिलेटेड थोड़ा सा पॉजिटिव माहौल यहाँ पे क्रिएट हुआ था, गैप अप ओपनिंग हम लोग को देखने को मिली थी, बट उसके बाद पूरा ढलान में हम लोग को स्टॉक नीचे जाते हुए देखने को यहाँ पे मिला है। सो HAL की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा पीछे जाता हूँ, मैक्सिमम चार्ट पैटर्न एक बार देख लेते हैं। तो आप देख सकते हैं तीन साल के अंदर अंदर ही हम लोग को ये सारा परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है, क्योंकि जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि तीन साल में मतलब वो O F S seventy five का रेशियो मेंटेन करना पड़ता है। ये देखिए यहाँ पे आपको मैं दिखाना चाहूँगा 2018, 19, 20, 21। सो अभी भी कंपनी उसी रेंज में देखने को मिल रही है। ये जो सडनली एक जंप आई थी, ये जंप के पीछे का रीज़न ही था, यहाँ पे गया and then O F S declare किया, देन वापस नीचे आ गया एंड उसके बाद बहुत टाइम के बाद यहाँ पे आ गया। तो अभी हम लोग कह सकते हैं एक और नेगेटिव खबर देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो क्या इसके चलते HAL कोई बर्बाद हो जाएगा? बिल्कुल भी नहीं दोस्तों। HAL देखा गया तो कंपनी कोई ख़राब कंपनी नहीं, अच्छी कंपनी है। मैं आपको इसकी Balance Sheet भी दिखाऊंगा, अभी आप देख सकते हो ट्वेंटी फर्स्ट सितंबर की बात करें पच्चीस छब्बीस परसेंट की डिलीवरीज देखने को यहाँ पे मिल रही है। थोड़ा सा हम लोग यहाँ पे डेटा के ऊपर आ जाते हैं Balance Sheet वाला, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ग्यारह हज़ार सात सौ करोड़, बारह हज़ार आठ सौ करोड़, पंद्रह हज़ार करोड़ के रिजर्व से कंपनी के। और देन कर्जे की बात करें तो long term borrowing zero zero आप यहाँ पे देख सकते हैं। पहले कंपनी के ऊपर कितना कर्जा था, हंड्रेड करोड़ का कर्जा था जो अभी जीरो हो गया है। शॉर्ट टर्म बोरिंग कितना है, लगभग सिर्फ नौ करोड़ का, पहले पाँच साढ़े पाँच हज़ार करोड़। ये तो फ्लक्चुएटिंग मैनर में चलता रहेगा, बदलता रहेगा।
सो थोड़ा सा और नीचे आते हैं, कैश की बात कर लेते हैं तो लगभग 300 करोड़, अभी लगभग 7000 करोड़ के आसपास, सात हज़ार दो सौ, डेढ़ सौ करोड़ के आसपास कैश भी है। सो कंपनी की Balance Sheet भी बहुत ही स्ट्रॉन्ग है एंड वैसे भी सरकारी कंपनी है, तो उनको एज सच कोई एक्सटर्नल बर्डन हो, कर्जे का बर्डन हो, तो ऐसा कोई मतलब कंपनी डूबेगी नहीं। आप सभी लोगों को पता है सरकार की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें परफॉर्मेंस तो यहाँ पे चलता रहेगा। सो हिंदुस्तान एरोनॉटिकल्स लिमिटेड ये शेयर जिनके पास भी है तो ये यही सोचते होंगे कि अभी हम लोग क्या करें। ये SPLIT की जो खबर हम लोगों ने देखी है, अगर आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो, मुझे नहीं लगता कि कोई आपको इससे दिक्कत होनी चाहिए, क्योंकि जैसे मैंने कहा ये बोनस बायबैक SPLIT डिविडेंड ये कंपनी का कोई भवितव्य तय नहीं करते। कंपनी अच्छा है, उसका बिजनेस अच्छा है, तो वो डेफिनेटली वो कंपनी आगे बढ़ती रहेगी। मुथूट फाइनेंस का क्या हुआ, थोड़ी ना कंपनी बर्बाद होगी, कंपनी सॉलिड होनी चाहिए। सो हिंदुस्तान एरोनॉटिकल्स लिमिटेड कोई कमज़ोर कंपनी नहीं, बट ये सरकारी कंपनी है एंड अगर देखा गया तो सरकार का इन्वॉल्वमेंट बहुत ज़्यादा है, तो कंपेरेटिवली स्लो चलती है। यस, ये इसका एक क्या है, हम कह सकते हैं डिसएडवांटेज बोल सकते हो, या फिर नेचर ही वैसा है, क्योंकि मैक्सिमम सरकारी कंपनी आप लोगों को स्लो ही देखने को मिलती है, एक दो एक्सेप्शंस आप लोगों को मिल जाएंगे। तो ये एक पॉइंट है यहाँ पे। मुझे नहीं लगता कि HAL जैसा स्टॉक अगर आपके पास है तो आप लोगों ने यहाँ पे इसको लॉस में निकालना चाहिए, बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि कंपनी कोई फंडामेंटली पुअर नहीं है, फंडामेंटली बहुत ही स्ट्रॉन्ग कंपनी है। अगर मैं कंपनी के रिजल्ट की बात करूँ तो चलिए रिजल्ट के ऊपर भी थोड़ा सा यहाँ पे आ जाते हैं। तो यहाँ पे पी एन एल के ओर आ जाएंगे हम लोग, साल भर साल के रिजल्ट देख लेते हैं, ठीक है। ये देखिए पी एन एल के ऊपर अभी हम लोग आ चुके हैं, तो चार साल के रिजल्ट देख लेते हैं। इसके पहले के 2350 करोड़ लगभग, देन 2840 करोड़, देन 3233 करोड़, देन 3280 करोड़ अभी तक की बात करें तो कंपनी का परफॉर्मेंस अच्छा ही, डिसेंट ही हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। देन अगर हम लोग बात करें जिस सेगमेंट में कंपनी काम करती है, HAL की अगर हम लोग बात करें, एरो-, एरोनॉटिकल्स की अगर हम लोग बात करें, नाम में ही लिखा हुआ है, तो उसमें नंबर वन कंपनी है, जिसका मार्केट कैप भी आप देख सकते हैं 46,000 करोड़ का है। उसके बाद जितने भी कंपनीज हम लोग को देखने को मिलती है इंजीनियरिंग इंडस्ट्री से जुड़ी हुई है, सो डेफिनेटली ये हम कह सकते हैं नंबर वन टाइप यहाँ पे हम लोग को इसका बिजनेस भी देखने को यहाँ पे मिलता है। सो बस इतना ही कहना चाहूँगा दोस्तों, इस न्यूज़, ये जो न्यूज़ है नो डाउट ये नेगेटिव न्यूज़ है यहाँ पे, बट कोई कंपनी यहाँ पे बर्बाद नहीं होने वाली। कंपनी का पीई भी 14 टाइम्स के आसपास है, जो कि एक डिसेंट है। डिविडेंड यील्ड के चलते हमें कोई फर्क नहीं पड़ता है यहाँ पे। Return on capital employed equity भी देखोगे तो 20 प्लस 26, 22 देखने को यहाँ पे मिल रहा है, फेस वैल्यू भी 10 का है। सो, यहाँ पे बा-, बाकी भी अगर आप लोग यहाँ पे देखना चाहते हो तो कंपनी के बिजनेस के बारे में आप देख सकते हैं। Hindustan Aeronautics is engage in what, in a business of manufacture of aircraft and the helicopters and repair maintenance of the aircraft and helicopters. तो इनका जो बिजनेस है वो बहुत ही कमाल का हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रहा है। डेफिनेटली सरकार का इन्वॉल्वमेंट है, सरकारी कंपनी है, तो थोड़ा बहुत स्लो पैटर्न यहाँ पे देखने को मिलता है। ओवरऑल कंक्लूजन ये कहना चाहूँगा, न्यूज़ नेगेटिव है, नो डाउट SPLIT CANCELLED हो गया, ये थोड़ी ना सेलिब्रेट करने वाली न्यूज़ है, पर इतना मैं ज़रूर कहना चाहूँगा ये कंपनी कोई बर्बाद होने वाली कंपनी नहीं है, लॉस में निकालने वाली कंपनी तो बिल्कुल भी नहीं है। अगर आपके पास ये कंपनी है एंड अगर आप प्रॉफिट में हो चाहो तो बुक कर सकते हो, आपकी मर्जी है, उसमें मैं कोई रोकना टोकना नहीं चाहता। पर अगर आपने फॉर एग्जांपल खरीदा है और उसके नीचे यहाँ पे चल रहा है तो कोई पैनिक होकर सेल करने की ज़रूरत नहीं। हाँ, थोड़ा बहुत आप लोगों को तकलीफ हो सकता है, नीचे रह सकता है, बट उसका कंक्लूजन ये नहीं कि कंपनी खराब हो गई। इसलिए मैं कहता हूँ जल्दबाजी कौन करेंगे यहाँ पे, जो कंपनी का सिर्फ प्राइस देखेंगे, न्यूज़ देखेंगे उससे रिलेटेड। अगर आप कंपनी को बिजनेस को देखोगे तो डेफिनेटली आप लोगों ने यहाँ पे कंटिन्यू करना चाहिए, ऐसा मुझे यहाँ पे लगता है। कंटिन्यू करने के लिए कुछ और भी वार्निंग्स देना चाहूँगा। कंटिन्यू करना मतलब आपको लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू यहाँ पे करना पड़ सकता है एंड उसमें जो स्पीड भी रहेगा कंपैरेटिवली लो ही रहेगा। लो स्पीड मतलब क्या, आप देख सकते हैं मार्केट इतना टॉप लेवल पे बुल रन में है एंड फिर भी इस कंपनी को अगर आप एक साल का भी डेटा देखोगे तो 75% के ही हम लोग को रिटर्न्स देखने को मिल रहे हैं, जो कि ठीक ठाक ही हम लोग यहाँ पे ऐसा बोल सकते हैं। सो बस इतना ही कहना चाहूँगा, जो न्यूज़ थी SPLIT से रिलेटेड वो डेफिनेटली नेगेटिव थी, SPLIT यहाँ पे नहीं मिलने वाला है। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने ही ना बोल दिया तो जो सेकंड डिब्बा रहता है शेयर होल्डर का, उसके अप्रूवल का तो कोई सवाल आता ही नहीं है। बट स्टिल इतना ही कहना चाहूँगा, ये कंपनी अच्छी है, आप ज़रूर चाहो तो इसके बारे में विचार कर सकते हो। सो आशा करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आएगा तो जरूर लाइक एंड शेयर भी कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।